हे गाइस, आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं होमोसिस्टीन के बारे में। होमोसिस्टीन आपकी बॉडी में अगर उसके लेवल्स बढ़ जाते हैं तो उससे क्या रिस्क फैक्टर आ सकते हैं और इसके क्या सॉल्यूशन है। तो चलिए हम शुरू करते हैं वीडियो को। देखिए, जब भी आप प्रोटीन इंटेक करेंगे, खाएंगे आप प्रोटीन, तो उसमें से एक अमीनो एसिड निकलता है मिथियोनिन, जो कि कन्वर्ट हो जाता है होमोसिस्टीन में। आपकी बॉडी मिथियोनिन को कन्वर्ट करती है होमोसिस्टीन में थ्रू इस मिथाइलेशन साइकिल के थ्रू। देखिए, होमोसिस्टीन विटामिन बी सिक्स की हेल्प से सीबीएस पाथवे से होता हुआ जाता है, सिस्टीन बनाता है और फिर ग्लूटाथायोन बनाता है। ग्लूटाथायोन आपका मास्टर एंटीऑक्सीडेंट है जो आपकी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है। और बाकी का होमोसिस्टीन जो है, जो बच जाता है, वो फिर रिसाइकल हो जाता है मिथियोनिन में वापस से, और ये साइकिल कंटिन्यूसली चलती रहती है। वो रिसाइकल होता है विटामिन बी ट्वेल्व की हेल्प से और फोलेट की हेल्प से, और ये आपका M T H F R gene है। अगर आपकी बॉडी में विटामिन बी सिक्स की कमी है तो आपका ग्लूटाथायोन नहीं बनेगा, होमोसिस्टीन आपका एक्यूमुलेट होने लगेगा, वो आपकी बॉडी के लिए हार्मफुल है। विटामिन बी ट्वेल्व की कमी है या फोलेट की कमी है तो आपका जो होमोसिस्टीन है वो रिसाइकल नहीं हो पाएगा, फिर वो होमोसिस्टीन बढ़ने लगेगा। होमोसिस्टीन के बढ़ने से हो सकते हैं कार्डियोवैस्कुलर रिस्क फैक्टर्स डेवलप, जैसे कि एंडोथीलियम डिसफंक्शन। अगर बॉडी में आर्टरीज में एंडोथीलियम डिसफंक्शन हो गया तो नाइट्रिक ऑक्साइड नहीं प्रोड्यूस होगा, आपकी आर्टरीज सिकुड़ने लगेंगी। वो सिकुड़ेंगी तो फिर आपकी बॉडी में बीपी बढ़ने लगेगा, हाइपरटेंशन होने लग जाएगी और थ्रोम्बोसिस होने लगेगा। इससे आपके हार्ट अटैक के चांसेस बढ़ जाएंगे, ब्लॉकेज चालू हो जाएगी, प्लेग मतलब कि ब्लॉकेज होने लग जाएगी। इसका देखिए, स्मोकिंग अगर कोई करता है तो उससे भी होमोसिस्टीन बढ़ेगा। एक तो विटामिन बी सिक्स की कमी से, बी ट्वेल्व की कमी से, फोलेट की कमी से हो ही रहा था, ऊपर से अगर कोई सिगरेट पी रहा है तो होमोसिस्टीन और ज़्यादा बढ़ेगा, मतलब कि उसके हार्ट अटैक के चांसेस और ज़्यादा बढ़ जाएंगे, दुगने ट्रिपल हो जाएंगे। इसका सॉल्यूशन क्या है? इसकी सॉल्यूशन की अगर बात करें तो सबसे पहले आपको जाके कराना है अपना टेस्ट सीरम होमोसिस्टीन का और सीआरपी का। सीआरपी से आपको पता चल जाएगा कि अगर आपकी बॉडी में इन्फ्लेमेशन है। तो देखिए, इसके लिए सबसे पहले सॉल्यूशन आप अपने लाइफस्टाइल को इम्प्रूव करें, एक्सरसाइज करें डेली, इन्फ्लेमेशन को रिड्यूस करें, अच्छी डाइट लें, स्टमक में अगर इशू है तो उसको आप ठीक करिए, उसके लिए आप अच्छी डाइट रखिए। अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो प्लीज़ स्मोकिंग बंद करिए। अगर आपकी बॉडी में विटामिन बी सिक्स की कमी है तो आप विटामिन बी सिक्स लीजिए। एक अमीनो एसिड है ट्राई मिथाइल ग्लाइसिन, जिसको हम बी टेन भी कहते हैं, ये होमोसिस्टीन को रिड्यूस करता है। तो अगर आपका एबनॉर्मली बहुत ज़्यादा हाई लेवल्स हो रहे हैं तो आप बी टेन यूज़ कर सकते हैं, टी एम जी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन पहले आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करिएगा, उसके बाद ही टी एम जी को यूज़ करिएगा। Thank you.